नमस्कार students, I Amar nath jha going to discuss about worksheet number 20 of class 6 mathematics. This worksheet is for 13th September 2021. Today our topic is fraction, comparison and fraction. Fraction में हमें कंपैरिजन कर रहे हैं फ्रैक्शन का। अब ढोलू और Bholu went to restaurant. Dholu और भोलू रेस्टोरेंट गए। Enjoy a healthy and nutritious pizza, pizza with their parents. अब पिज़्ज़ा खा रहे हैं वहाँ पे। ढोलू को थ्री एंड हाफ पिज़्ज़ा मिला, जबकि भोलू के प्लेट में two and three by four pizza मिला। हु हैज़ मोर पिज़्ज़ा, किसके पास ज़्यादा पिज़्ज़ा था? देखिए इसको तीन से कुछ ज़्यादा मिला, इसको तीन से कुछ कम मिला, तो ऑब्वियसली किसको पत-, ज़्यादा मिला वो पता है। It is clear that Dholu has three full pizza and, uh, more, तीन तो पूरा है ही और उससे भी ज़्यादा है, जबकि भोलू के पास तीन से कम है। तो ये तो आसानी से प्राप्त हो गया। लेकिन कई बार ऐसा होता है, जैसे एक यहाँ पे देखिए ये दो हिस्से में कर दिया गया है, दो हिस्से में ये एक बट्टे दो था और ये तीन हिस्से में एक हिस्सा भर दिया गया तो एक बट्टे तीन हो गया, और ये चार हिस्सों में एक बट्टे चार। तो नीचे क्या देख रहे हैं, ऊपर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर ज्यों ज्यों बढ़ रहा है त्यों त्यों वैल्यू कम होता जा रहा है। अब दो से तीन ज़्यादा है तो ये, ये, ये कम हो गया, नीचे जितना बढ़ता जाता है उतने ही ये वैल्यू कम होता जाता है। ठीक है, इसी प्रकार कंपेयरिंग, अब comparing like fraction, like fraction में हम कैसे कंपेयर करेंगे? लाइक फ्रैक्शन में तो देखिए अब जैसे नीचे एक जैसा है तो यहाँ पे सेवन है, यहाँ भी सेवन है, तो हम सेवन सेवन को यदि हम करते हैं डिवा-, अ, नीचे तो एक जैसा ही है, तो सेवन डब्बे में से यहाँ पे तीन डब्बा भरा हुआ है, यहाँ पे पांच डब्बा भरा हुआ है, तो जिसके ऊप-, ज़्यादा भरे हुए हैं यानी ऊपर जिसका ज़्यादा है, नीचे एक जैसा है तो ऊपर जिसका ज़्यादा है वो, वो बड़ी संख्या हो गई। तो यहाँ पाँच ज़्यादा है तो ये three by seven is greater than, uh, less than five by seven. अब यदि अलग-अलग है, कंपेयरिंग अनलाइक फ्रैक्शन, लाइक में तो समझ गए, अनलाइक में क्या होगा, अब जैसे टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर है तो वैसे तो देखने से पता चल जा रहा है, लेकिन, अ, इसको हम क्या करेंगे, टू बाई थ्री के हम, अ, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालेंगे, डिफरेंट डिफरेंट तब तक निकालेंगे जब नीचे में एक जैसा आ जाए। तो यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व पे दोनों एक जैसा आ रहा है, तो उसके लिए भी तरीका है, उसके लिए भी है। जैसे आप देखिए टू बाई थ्री है और यहाँ थ्री बाई फोर है, तो हम इस क्या करें, नीचे में एक जैसा बनाना, इसको फोर से करें, इसको थ्री से करें, तो हो जाएगा ट्वेल्व ट्वेल्व। अब जिससे नीचे किए हैं उसी से ऊपर भी करना है, और यहाँ फोर से तो क्या हो जाएगा एट बाय ट्वेल्व और नाइन बाय ट्वेल्व। तो अब आप पता चल जाएगा कौन सी बड़ी संख्या कौन सी छोटी संख्या है। तो यही दिया हुआ है, जब ऐसे करके इसके इक्विवेलेंट निकाला तो यहाँ पे ट्वेल्व पे दोनों बराबर आ रहे हैं, तो यानी ये और ये, तो इससे नीचे एक जैसा हो गया, तो ऊपर में जिसकी बड़ी संख्या वो बड़ी संख्या, यानी nine by twelve is more than eight by twelve. तो नाइन बाय ट्वेल्व किसके बदले लिखा गया था, तो थ्री बाय फोर और ये two by three, nine by मतलब three by four is more than two by three. अब लेटेस्ट टू में हमेशा की तरह आपको सवाल दिए जाते हैं, तो जैसे ये थ्री बाय फाइव है तो आप ऐसा करें, एक डब्बा बनाएँ, वो नीचे भी एक और डब्बा बनाएँ इसी के बराबर। अब यहाँ पे कह रहा है जो कि पांच हिस्से में करना है, तो पांच हिस्से में कीजिए, एक दो तीन और दो पाँच, इसके भी कीजिए एक दो तीन और दो पाँच। अब कह रहा है जो कि इसमें तीन हिस्से भरना है, तो एक हिस्सा, दो हिस्सा और तीन हिस्सा, तो ये हो जाएगा तीन बटे पाँच, और इसमें कह रहा है एक बटे पाँच। तो अब कौन सी बड़ी संख्या होगी ये तो पता है, three by five is more than one by five, get greater than. दूसरा कह रहा है जो कि सेवन बराबर हिस्से मतलब सेवन ब्लॉक्स बनाने, कोई आकृति लेकर के सेवन ब्लॉक्स बनाने हैं, सात बराबर टुकड़े में काटना है। तो जैसे ये हमने ले लिया, इसके साथ एक दो तीन चार पाँच दो सात, छोटे छोटे मतलब बराबर लेना था, एक दो तीन चार पाँच दो सात। अब इसमें पांच हिस्से भरना है, एक हिस्सा, दो हिस्सा, तीन हिस्सा, चार हिस्सा और पांच हिस्सा, तो ये हो गया पाँच बटे सात। और इसमें तीन हिस्सा भरना है, एक हिस्सा, दो हिस्सा और तीन हिस्सा, तीन बटे सात। तो कौन सी बड़ी है आपको पता चल जा रहा है। अब दूसरे पे आते हैं जिसमें आपको कंपैरिजन करना है।
अब यहाँ पे कंपेयर करना है आपको फाइव बाई सिक्स और वन बाई फोर, तो आप ऐसा करें फाइव बाई सिक्स और इधर वन बाई फोर लिख लें। अब इसको सिक्स से आप चाहें तो टू से भी कर सकते हैं या इसको फोर से कर लें और इसको सिक्स से कर लें। एलसीएम लेकर के भी कर सकते हैं, बीच वाला भी आएगा। तो इसको जिसको फोर से किए हैं ऊपर भी फोर से करना होगा और इसको सिक्स से किए तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाय ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा सिक्स बाय ट्वेंटी फोर। आप चाहें तो काट भी सकते हैं, तीन से कट रहा है, और नहीं तो आप पता चल जाएगा जो कौन सी बड़ी संख्या है। तो ऑब्वियसली ये बड़ी संख्या है, तो ये किसके लिए है, फाइव बाई सिक्स के लिए है। Five by six is more than या greater than one by four. इसी प्रकार टू बाई थ्री और थ्री बाई फाइव का निकालना है, टू बाई थ्री और थ्री बाई फाइव का निकालना है। तो हम क्या करेंगे, इसको अलग-अलग, इसको हम फाइव से करें, इसको हम थ्री से करें, जिससे नीचे किए हैं उससे ऊपर भी। तो ये फाइव टू जा टेन बाई फिफ्टीन और ये हो जाएगा नाइन बाई फिफ्टीन। तो कौन सी बड़ी संख्या हो गई, ये बड़ी संख्या हो गई, ये किसके लिए आया था, टू बाई थ्री और थ्री बाई फाइव। ये था आज का वर्कशीट। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।